अयोध्या में भगवान राम की प्राण पतश्टाद अधाभवे राम मंदिर के शुबारम से पूर्व कपकोट की सीमान्त गाउं गोगिना में श्री राम दर्बार सोबा यात्र का इजुन किया गया जिसमें बड़ी संक्या मैसर धालवों ने हिस्सा लिया गोगिना श्यो मंदिर से प्रारंब हुई श्री राम सोबा यात्रा कई गाउं से होते हुए हनुमान मंदिर शामा पहुँची अगले दिन पिंगलेश्वर श्यो मंदिर में भजान कीरतन के साथ समापन किया गया गिरामिनों ने भगवान राम सीता मईया तता लक्षमन हनुमान का किरदार निभाते हुए शोबा यात्रा में हिस्सा लिया सोबा यात्रा की आयुजक समाचवी भूबेंदर कोरंगा ने कहा कि आयोध्या में राम मंदिर का निर्मान देश के लिए सोबागी तथा गर्व का विशय है आयोजन में डिगर सिंग कोरंगा, लक्षमन सिंग कोरंगा, धीरच कोरंगा, दीपक कोरंगा आधिने, महतुपूर्ण भूमिगा आधा की 2024 का वर्ष हम सनातन वासियों के लिए बड़े ही गर्व का विशय है, क्योंकि अयोध्या में भगवान श्री राम जी का मंदिर बन रहा है, और उसकी प्राण प्रतिष्टा भी भव्य रूप से की जा रही है, लेकिन हम पहाडवासियों के लिए हमेशा ही सूचना हम पे देर से पहुंचती थी, क्योंकि जब 14 वर्ष के वनवास के बाद जब भगवान श्री राम जी अयोध्या पहुंचे, तो बड़े ही देश भर में या पूरे प्रदेश भर में जो है दिपावली का पर्व मनाया गया, लेकिन हम पहाड़ियों को थोड़ा देर से पता चला, तो इसलिए हम लोग बूरी दिवाली के नाम से उसे मनाते हैं, लेकिन इस बार हम पूर्व से ही बिलकुल जशन के साथ हम इस राम मंदिर शोभा यात्रा को बिलकुल भव्य धंग से हां से मना रहे हैं, और इस पर्व को बड़े ही धूम धाम से हम दानपूर के अंतिम गाउं गोगिना से लेकर हम घाटी तक भनार घाटी तक इस यात्रा को हम भव्य और दिव्य रोप से पहुचा रहे हैं, अयोध्या में राम मंदिर बनने के उपलक्ष में स्री राम दर्वार शोभा यात्रा का आयोजन हमने किया, जो कि दो दिन की यात्रा वो रही, गोगिना के जो कि कपकोट का दोरस्त गाव है, वहां के शिव मंदिर से हमने इस यात्रा को सुरू किया, और दर्जनु मंदिर से होते हुए इस यात्रा का समापन, दूसरे दिन हमने भनार महरगाडी घाटी में, जो पिंगलेश्वर शिव मंदिर है, वहां पर किया, और इस दोरान प्रतेक मंदिरूं में एक दिया शोभायात्रा के माध्यम से हमने अर्पित किया और हनुमान चालिसा का पाठ किया और इस शेत्र की खुसहाली और सम्रिद्य की प्रात्ना करी प्रात्रा के लिए ब्यूरो रिपोर्ट बागी श्वर्फ